किसान लगातार कूछ कर रहे हैं देखे मैंने पहले ही कहा कि किसान संगठनों के साथ हम हमेशा रचनात्वक धंग से सकरात्वक धंग से बात करने की जो कोशी से हैं वो जारी रहेगी और हम बातचित करने के लिए तैयार है किसान संगठनों को ये बात समझना बहुत जरूरी है कि जो कानून की बात की जा रही है वो कानून के बारे में इस तरीके से कोई निर्णाइ नहीं लिया जा सकता है जिससे की बाद के दिनों में सब के लिए बगार सोची समझी इस्तिती के बारे में लोग आलोचना करें बल्कि हमें ये कोशिस करना चाहिए कि हम इसके सारे पप्षों का ध्यान रखे और उस पर चर्चाना दूसरी बात किसानों को इस बात का भी ध्यान रखना पड़ेगा खास करके वैसे संगठनों के नेताओं को जो किसान संगठन से जूड़ करके इस तरह की बाते कह रहे हैं तो आम जन जीवन को बाधीत ना करें आम जन जीवन किसी तरह से परिशान न हो एक सामाने लोगों के लिए कठिनाई पैदा करना मैं समझता हूँ कि इससे समस्या का समाधान के बज़ाए समस्या और अधिक उलस्ती है इसलिए मैं किसान संगठनों से यही आज भी निवेदन करूँगा कि जो बाचीत का माहुल है उसको बनाए रखे और बाचीत करते हुए हम समाधान का रास्ता मजबूत करें कि आख समाधान की बात करें लेकिन यहां पर विपक्षिण निलेकर देखें माहुल में किसान संगठन एठनों को यही करूंगा किसी डी से प्रेरित होकर नहें बलके किसान और किसान परिवारों की चिंता लगातार सरकार की है और करेगे किसान संगठनों को इस बात का ध्यान रखते हुए कि हम लगातार इस बात को ध्यान में रखें कि आसामाने इस्तिती पैदा करके किसी का समाधान नहीं हो सकता अगली बैठर कब होगी बताएंगे